बुड मॉनिंग स्वागत आप सभी का स्टेड़ी इंडिया यूटूब चैनल पर तो आई शुरू करते हैं आजम आट जनवरी 2019 का करेंटरफ्स का वीडियो जो कि आपके आने वाले सभी एक्जाम्स के लिए काफी इंपोटेंडे इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर दे के अगर अब तक आपने इस्टेड़ी इंडिया यूटूब चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो सब्सक्राइब कर ले और हां नए वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन बटन में क्लिक करना भी ना भूले येदि आप इस वीडियो की पीडियो फायल राप्त करना चाते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम गुरूप से जुड़ जाएए जिसका लिंक वीडियो की नीचे डिस्क्रिप्सिन बोक्स में दिया गया है वीडियो को लाइक करें और सेर करें क्योंकि आपके लाइक और सेर से में मोटिवसिन मिलता है चली इसी के साब शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं पहला क्योंसन पहला क्योंसन है भारत कितने साल में और सेरी जीतने वाला पहला एसी डेस बन गया है तो इसका सही आंसर है ऑप्सन ए भेतर साल बाद भारत भेतर साल बाद और सेरी जीतने वाला पहला एसी डेस बन गया है चलिए आगे बढ़ते हैं और नेस लाइबर जान लेते हैं इस क्योसेस जुड़ी मेहतपुन जानकारी भारत ने 1947-1948 में उस्टेलिया में पहली टेस्ट श्रीज खेली थी भारत उस्टेलिया में श्रीज जीतने वाला भारत दुनिया का पांचवा देस बन गया है भारत से पहले इंग्लेंड, वेस्ट इंडीज, दक्सन अफरीका और न्यूजिलेंड ने उस्टेलिया में टेस्ट श्रीज जीती थी भारत को विदेश में दो साल बाद टेस्ट सीरीज में जीत हासिल हुई है विराट की कप्तानी में भारत ने विदेश में चोथी और कुल ग्यारवी सीरीज जीती है तो ये थी इस क्योशन जुड़ी मेतरपुन जानकारी चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्योशन नेक्स्ट क्योशन है एरपोर्ट्स अथोरिटी ओफ इंडिया ने देश के कितने एरपोर्ट्स पर सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंद लगा दिया है तो इसका सही आंसर ऑप्शन C सोला एरपोर्ट अथोर्टी ओफ इंडिया ने देश के सोला एरपोर्ट्स पर सिंगल यूज प्लास्टिक्स पर प्रतिबंद लगा दिया है चलिए आगे बढ़ते ही और नेक्स लाइबर जान लेते हैं इस क्योसन जूडि मेतरफुन जानकारी 31 जनवरी तक 34 एरपोर्ट्स पर सिंगल यूज प्लास्टिक बेन का लगसे है एरपोर्ट्स अथोरिटी ओफ इंडिया ने जिन 16 एरपोर्ट्स पर प्लास्टिक बेन लगया है उनके नाम इस प्रकार हैं इंदोर, भोपाल, एहमदाबाद, भूनेश्वर, तिरुपति, तिच्चिरी, विजेवाड़ा, देहरादून, चंडिकड, वडोधरा, मधूरे, रायपूर, विजाग, पूने, कॉलकाता और वारानसी यह 16 एरपोर्ट्स के नाम हैं जिन में प्लास्टिक पर बेन लगया है तो यह 30 क्योशन जुड़ी महतरपुन जानकारी चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्योशन सेशन पसंद आ रहा हो तो लाइक बड़ने प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूले इसके लावा आप वीडियो को सेर भी कर दें ताकि बाकी लोग भी हमार साथ जुड़ जाए और इस वीडियो को देख सकें नेक्स्कोशन है भारत की विकासदर मोजुदा वित्वर्स 2018-19 में कितने प्रतिसद रहने की संब्मावना हैं तो इसका सई- conqury top 20 Lite की रहने की संब्मावना है चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट स्लाइबट जान लेते हैं कुछ वित्वर्स के आकड़े 2018-19 वित्वर्स में ये आकड़ा 7.2% रेने का अनुमानी थे 2017-18 में ये आकड़ा 6.7% था और 2016-17 में वित्वर्स में ये आकड़ा 7.1% था इसके अलावा 2015-16 में ये आकड़ा 8.2% था तो ये 30 questions जुड़ी मैं तपन जानकारी चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है भारती किर्केटर रोईद सर्मा की पत्नी ने अभी हाली में ही एक बेटी को जनम दिया है उसका नाम क्या रखा गया है? तो इसका सही answer is option B. समायरा भारती किर्केटर रोईद सर्मा की पत्नी ने अभी हाली में ही एक बेटी को जनम दिया है उसका नाम समायरा रखा गया है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कोशन नेक्स्ट कोशन है किस विवाग ने रेल कुम्ब सेवा मोबाइल एप लोंच किया है तो इसका सही आंसर है ओप्शन ए रेल्वे ने रेल्वे विवाग ने रेल कुम्ब सेवा मोबाइल एप लोंच किया है जिसके अंदर कुम्ब इससर तक पहुँचने के रास्तों सुविधाओ वह ट्रेन से संबंदित जानकारी उपलब्ध होगी चली आगे बढ़ते हैं और ने फ्लाइबर जान लेते हैं मिनिस्ट्री ओफ रेल्वे के बारे में इसका हेड़कॉर्टर का यह सती थे तो यह निव देली में इसके लावा इसका जो फाउंडेड यह रे हो है 16 अप्रेल 1853 इंडिया इसका फाउंडेड यह रे और इसके जो रेल्वे अप्मिनिस्टर हो है प्यूस गोईल तो यह 30 क्योशन जूड़ी में तो पुने में चली आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्योशन नयक्स्ट कोउशन है यूद खेलो इंडिया खेल का अयोजन कहां पर होगा तो इसका सही आंसर हैodox सी पुणे में यूद खेलो इंडिया खेल का अयोजन पुणे में होगा पुणे काईस्ती थे तुँ महारास्ट में चलिया आगे वरते ही ओर नेक्स लाइबर जानले थे महारास्ट के बारे में महारास्ट के जो केपटेल होए मुंबई इसके लावा महारास्ट के जो गवणर होए सी विदेशागर राओ यह महाराष्ट के गवर्णर है महाराष्ट के जो चीफ मिनिस्टर है वो है डेवेंदर फंडवीस यह महाराष्ट के चीफ मिनिस्टर है इसके लबा महाराष्ट के जो सेक्स रेस्यो है यानि की लिंगा लुपात है वो है 929 तो यह और हाँ यह गेम 10 जनुरी से 13 जनुरी दर होंगे चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question सेशन पसंद आ रहा हो तो like बटन प्रेस करना बिल्खुर भी न भूले next question है देश का सबसे बड़ा अशोक चक्र किस राजजी में स्ताफित किया गया तो इसका सई answer option B हरियाना मी कहा पे तो ही यवना न नगर के टोपरा कलाम मी देश का सबसे बड़ा अशोक चक्र इस्तापित किया गया है चलिए आगे बढ़ते हैं और ने श्लाइबर जान देते हैं हरियाना की बारे मी हरियाना की जो capital होए चन्डी गर इसके अलावा हर्याणा के जो गवर्णर हैं सत्य देव नारायन आरियां यह हर्याणा के गवर्णर है यहां के जो चीफ मिनिस्टर हैं मनहोर लाल खटर यह हर्याणा के चीफ मिनिस्टर है हर्याणा में जो दिश्टीट है वो टोटल 22 डिश्टीट है तो यह थी हर्याणा से जुड़ी मेहतपुन जानकारी चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है अमेरिका के रक्षय विवाग पेंटागन के किस chief of staff ने अपने पद से इस्तिफा दे दिया है तो इसका सई answer option A Kevin Sweeney ने अमेरिका के रक्षय विवाग पेंटागन के chief of staff Kevin Sweeney ने अपने पद से इस्तिफा दे दिया चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स लाइबर जान लेते अमेरिका के बारे में अमेरिका के रक्षय विवाग पेंटागन डीसी ये अमेरिका की केपिटल है यहांके जो प्रेजडेंट हुए डोनाल ट्रॉप इसके लावं अमेरिका की जो पॉपलेसर ने उए 32.47 क्रॉप यहाँके जो करंसी वह उए US डोलोर और अमेरिका की जो वास्प्रेजडेंट हुए तो यह ती अमेरिका से जुड़ी महतपन जानकारी चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं next question next question है विज्ञान कांग्रेस में कितने देसों के पृति भाग्यों ने हिस्सा लिया है तो इसका सही answer is option B 60 देसों ने विज्ञान कांग्रेस में 60 देसों के पृति भाग्यों ने हिस्सा लिया है और ये विज्ञान कागिनेस कहा हो रहा है तो ये पंजाब के जालंदर सेहर में चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स लाइबट जान लेते हैं पंजाब के बारे में पंजाब का जो लेंड एरिया है वो है 50,312 किलोमेटर स्क्वार इसके अलावा पंजाब के जो चीफ इनिश्टर होए अमरीदर सिंग, पंजाब के जो केपिटल होए चंडेगर और पंजाब के जो गवर्णर होए वीपी सिंग बेंडोरी ये पंजाब के गवर्णर है तो ये थी पंजाब से जुड़ी में तपन जानकारी इसी के साथ आज का वीडियो ये इसमापत होता है अगर आपको वीडियो पसंद दया हो तो लाइक, कमेंट और सेर करना बिल्कुल भी ना भूले हम फिर मिलते हैं हमारे अगले करना फिर्स की वीडियो में तब तक के लिए थेंक यू